हेलो जी, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel Jyoti Garg vlogs. तो फ्रेंड, आज मैं आपको मुरादाबादी दाल बता रही हूँ जो शादियों में अक्सर मिलती है। तो बहुत ही टेस्टी दाल लगती है और बहुत ही अच्छी लगती है। मुरादाबाद में तो ये फेमस है ही।
आप इसे गरम गरम बनाकर खाइए और बटर गिरने की वजह से बहुत ही इसमें बढ़िया सा क्रीमी सा टेक्सचर इसमें आ जाता है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
बहुत ही बढ़िया ये दाल लगती है, बहुत ही खट्टी खट्टी और चटपटी सी होती है, तो बहुत ही अच्छी आपको लगेगी। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं फिर हमें किस तरीके से बनानी है।
एक कटोरी मूंग की धुली हुई दाल ले लेनी है और इसको दो घंटे के लिए भिगोकर रख देंगे जिससे कि अच्छे से फूल जाए।
तो ये देखिए दाल बिल्कुल अच्छे से उबल चुकी है और ये काफ़ी देर से रच भी रही है। तो इस तरीके से मुरादाबादी दाल में क्या होता है, घुटी घुटी सी दाल होती है। तो पतली गाढ़ी आपको जितनी रखनी है वो आप अपने हिसाब से रख लीजिए। मैंने इस दाल को हांडी में बनाया है और अगर आप कुकर में बनाना चाहते हैं तो फिर आप उसमें दो सीटी लगा लीजिए और फिर जब उसका प्रेशर ख़त्म हो जाएगा तो फिर आप उसको घोट लीजिए अच्छे से, जिससे कि वो थोड़ी गाढ़ी सी और घुटी घुटी सी हो जाए। अभी हमारी ये दाल बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गई है। मैंने बस इसमें नमक और थोड़ी सी हल्दी डाली है। कुकर में बना रहे हैं तो फिर आप उसमें नमक और हल्की सी हल्दी डाल देना। अच्छे से तैयार हो गई है उबलकर। तो अभी हम इसे एक बाउल में कर लेते हैं। दाल हमने एक बाउल में कर ली है। तो अभी हम इसमें डालेंगे वाइट वाला नमक वन पिंच, काला नमक, भुना जीरा, काली मिर्च, हरी मिर्च बारीक कटी हुई, अदरक बिल्कुल बारीक कटा हुआ, कुटी हुई लाल मिर्च। और अगर आपके पास कुटी हुई लाल मिर्च नहीं है तो फिर आप इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हो, आधा नींबू। और अभी हम इसमें डालेंगे एक क्यूब बटर की। और अभी डालेंगे इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया। दाल बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। आप इसको गरम-गरम ही खाइएगा तो आपको बहुत ही अच्छी लगेगी, जैसे शादियों में मिलती है बिल्कुल इसी तरीके से मैंने आपको बताई है। शादी में आप कहीं भी जाएंगे तो ये वाली दाल तो आपको हमेशा ही मिलेगी और बहुत ही टेस्टी लगती है।
मुरादाबादी दाल की रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।